नमस्कार वेलकम टू एक सर्विशमेन इंडिया एटूब चैनल इंडियान आप फोज में याने की फोज में सर्विस करने के बाद जब आप रेटायर होते हैं या फिर जो फैमिली पेंशन ले रहे होते हैं उनके लिए उनके बच्चों के लिए गौर्मेंट आप इंडिया बहुत सारे स्कीम रखा है यह सारे स्कीम के बरे में एक वीडियो इस चैनल में है जो आप देख सकते हैं पर आज का इस वीडियो स्पेशली है कि आपका स्टेट गवर्मेंट आप जो भी स्टेट से बिलांग करते हैं सबी स्टेट में एक सबीस्मेन एंड डिफेंस मिल सकता है चाहे वो नोकरी के लिए हो या फिर स्पेशल ग्रांट हो या फिर हाउस टैक्स में छूट हो टोल टैक्स हो गर्मेंट वेस्ट लैंड हो किसी भी प्रकार का जो भी वेलफेर अक्टिविटीज है फॉर एक्स तर्विस्मेंड और डिफेंस फैंबली पेंशिनर उ है सैनीक या भूत पूर्ब सैनीक के लिए अगर आपने अभी तक इस चनल को सब्स्राइब नहीं किया तो जो सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें सबसे पहली जो पॉइंट है 1. Reservation in group C post 5%, group D post 10%, forest guard 10%, forest watcher 5% and 25% in NCC department for the post of Laskar's driver watchman, basic service 10%, livestock inspector courts 5% 2. Reservation in government jobs of Tamil LaRu for ex-servicemen and their widows 3. Age relaxation for appointment to state government service up to 53 years for OVC and SC and 48 years for others 3. Automatic acceptance of equivalent military trade to civil trade 4. Stipend 1000 रुपय का per month मिलेगा, ex-servicemen trainee जो ITI में training कर रहे है 5. Financial assistance to 3000 to widows on death of their husband 5. Lifetime monthly grant, 500 रुपीज का मिलता है, ex-servicemen या उनका widows के लिए 5. Towards maintenance of those who have not been able to find suitable employment or not in position to earn by working 5. जिन ex-servicemen को कोई job नहीं मिला या फिर उनको living के लिए earning नहीं कर पा रहे है, तो उनको ये शिविजा प्रदान किया जाता है इसके लिए है scholarship या stipend है, चिलन आप एक शर्विजमेन के लिए जो vocational course वगरा कर रहे है 8. Lifetime grant पर 1000 रुपया पर मंद जो world war veterans है और 800 रुपया world war veterans का wise के लिए है जिनको pension नहीं मिलना है उनके लिए 9. Lifetime grant पर 800 रुपया पर मंद तो टोटली ब्राइन एक शर्विजमेन के लिए और या उनका विडोज के लिए है 10. Lifetime grant पर 800 रुपया पर मंद तोट तोट आपे लुपया पर मंद तोटेज्या सावार by ASM or widows, up to maximum 2,50,000, and 100% of interest on loan available by self-help groups, up to maximum Rs. 7,50,000 for self-employment ventures, यह बहुत बड़ा एक स्वीदा है, जो बाकी स्टेटों में नहीं है, Number 13 है, Cash Grant, Cash in lieu of land and annuity to valentary award winners, Number 14 है, Maintenance Grant of Rs. 900 per month to disabled ex-servicemen undergoing training at Queen Mary Technical Institute, Kirky, Number 15 है, Grant of Rs. 8,000 for marriage of one daughter of ex-servicemen oblique widow, Number 16 है, Payment of Rs. 1,000 per month to Annette Nimadhi alum for destitute ex-servicemen oblique widows at Chennai, Number 17 है, World Service Incentive of Rs. 7,50, per annum, यह parents को मिलता है, जिनका only बच्चा, एक only son या daughter जिनको आंफोस में भेजा गया है, और जिनका more than one son या daughter को भेजा है फोज में, उनकी लिए एक हजार रुप्या पर month उन parents को दिया जाता है, Number 18 है, एक सबसिदी मेलता है, 50,000 पर फ्सक्राक्श का रिजाच्चा इंडिर्प्यल सेद और पच्छे उ पर प्रोट पर for ex-servicemen. Number 19, Financial Assistance Up 2 ₹ 1,500 per month to ex-servicemen towards purchase of hearing ads, spectacles, artificial dentures and artificial limbs. इसके अलबाग, नम्र 20 में, ग्रांट आप 2 रूपीज 15,000 और अक्ट्वल और अलिवेशन अफ दिस्ट्रेस दिटो फायर, प्राइड, सिविल राइट, एक्सिरेंटल देट, अगर नच्रल कलामाइटिस. नम्र 21 है, फिफ्टी रूपीज पर दे, फिटी रूपीज पर दे, टू अगर रूपीज दे, वेशन रूपीज दे, प्राइड, प्राइड, ये सब में वाली में, जो सब अभर कर रहा है, और उनके लिए, ट्रेटमेंन का भी, रही रहाइटेशन हों का भी बन्लाबस है. Number 22 है, मचिन ग्राइं पर रूपीज थे, 1000 पर मन्त, तु टीव लेप्रस्टी पेशेंट, फो रूपीज प्रूपीज पर रूपीज थे, लीज थे, Number 23 है, तूब का ये गव्त रूपीज थे, लेप्रोशी पेशेंट और लईवाप दिपावली फेस्टिबल. जो कोचिंग ले रहा है उनके लिए. नमबा 27 में है, ट्रांस्पोर्ट चार्ज तु एक सर्विसमेन, अब एक टीबी, लेपरसी, पेशेंट आप दिशनाटरियम तु विजिट यार होम पिरियोडिकली. इसके लबा 28 में है, इसके लबा नमबा 28 में है, जो हैर सेके लिए का बाद उनके लिए है. नमबा 29 में है, रिजर्वेशन आफ सीट इन एडुटिशन आफ सीट इन इस्टिटूट फर चिल्रेइन आफ एसम. नमबा 30 में है, इंटार अफिशनल एक्सिटार्ड करते हैं. नमबा 31 में है, Educational Concession and Book Allowance. No. 32 है, Exemption from Payment of Tuition Fee by Children of Ex-Servicemen in All Grades of Educational Institutes, including Professional College and Institutions. No. 33 में है, Pre-Medical Aid in Government Hospital for Ex-Servicemen, Pensioner, Including Officers. 14 बेड भी रखा गया, Taluk Headquarter का जो Hospital है उसमें. और TV Sanitarium में 10 बेड एक्सर्विसमन के लिए reserved है. 34 में है, Reservation of 10% in Allotment of Plots and Industrial Sets. No. 35 में है, Land Tenancy Act, Resemption of Land, ये एमेंड किया गया. No. 36 में, 7% Reservation in Allotment of House Sites and Houses for Ex-Servicemen Widows, developed by State Housing Board. No. 37 में है, Reimbursement of House Tax to Widows of Ex-Servicemen, Pensioner, who are Widows, who are Disabled and Gallantry Awards Winner. And to the Widows, who are in receipt of Defense Family Pension for Self-Occupied House. No. 38 में है, Scenic Rest House, जो Tamil-Laru State में है, वहां पे Ex-Servicemen रह सकते हैं. No. 39 में है, Priority in Providing Electricity for Pump Set. No. 40 में है, Exemption from Examination Fees, Hospital Fees and Court Fees Stamp. ये एक बहुत बड़ा सुवीरा है, Tamil-Laru सरकार की ओर से. No. 41 में है, Free Steering Machine to Widows of Ex-Servicemen, trained in the Tailoring Embriidery. No. 42 में है, Income Tax Exemption for Pension to Winners of Galantary Awards, परमीर चक्रा, बीर चक्रा, ये सब जो अवार्ड मिला है, उनके लिए है. No. 43 में है, Allotment of Unit Trust of India Agencies. No. 44 में है, Free Passage to Transport the Bodies to Officials and Men of Armed Forces, Killed in War, Insurgency, Operations, Aid to Civil Power, When Died in Harness by Indian Airlines. No. 45 में है, Train Travel Occasion to War, Widows, Recipients of Parambir Chakra, Ashak Chakra, Mahabir Chakra, Beer Chakra, इसा of Galantary Award winners के लिए दिया जाता है. No. 46 में है, Free Legal Aid for Settlement of Dispute. No. 47 में है, Full Concession in Installation Charges and 50% Concession in Normal Rental Charges to Galantary Award winners, Overviews and Disabled Soldiers for Telephone Facilities. जो कि आज का दुनिया में बहुत कम लोग आवाइल करता है, Mobile का जमाना आ गया. Benefits for Battle Casualities, इनके लिए specially कुछ benefit दिया गया, जो Battle Casualities के सबसे पहले है, उनके लिए, Employment to One Dependent in Relaxation of Rules. Next है, Priority for Employment for One Member of Family. इसके लबा और भी कुछ फंड है, जैसे की, एक Outright Grant है, 30,000 for Anarchy of Casualities for Amalgamated Fund. Next है, Annual Maintenance Grant, 2,000 रुपया, तो देनों कि आप Defense Personnel Killed and the Personal Disabled in War. और Dirtors Marriage के लिए 10,000 रुपीज दिया जाता है, Housing Grant, 30,000 रुपीज दिया जाता है, School Uniform and Book Allowance, Children of Defense Personnel Killed or Disabled in Action, Studying in Schools, उनके लिए जो है, 1,000 रुपया का, Class 5 तक के लिए, 6, 7 के लिए 12,50 रुपीज और 9,10 के लिए 15,00 रुपीज दिया जाता है. इसके लबाब, Priority 1 for Assignment of House Sites, एक बहुत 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 सवीला है, और Tamil Nadu Government का और से, लेंड दिया जाता है, जो है, Dry Land, या फिर Day Record तक Weight Land, Priority में दिया जाता है, एक सर्विजमेन के लिए, और Educational Concession तो है ये, इसके लबा, OPPJ में जो सोहीद हुए थे, उन या फिर Disabled हुए थे, उन सुलियार्स के लिए, especially कुछ welfare रखा गया, जैसे की, Exclusivity Grant रूपिस 5 lakh to NOK from Kargil Defense Personal Relay Fund. Exclusivity Grant रूपिस 30,000 to NOK from Amalgamated Fund. Disability, Totally Disabled, Double Amputee, Totally Blind के लिए, 3 lakh और Single, जिनका एक अंगाने हुआ है, उन के लिए 1 lakh रुपय का Exclusivity मिलता है, इसके लिए, Special Allotment of States in Professional Colleges to the Children of Such Personnel, और pre-education up to post-graduate level to the children of the deceased and allotment of HIG house or flat free of cost में मिलता है इसके लबाब monetary assistance time to time दिया जाता है जो करगील लडाय में जो सहीद हुई है उनका families के लिए और battle casualties जो सहीद हुई उनके लिए पांच लाख तक का दिया जाता है उनको NOK को तीन लाख जो totally disabled हुआ है उनको भी दिया जाता है तो ये था तामिल लड़ी सरकार की और से जो सुविदाय प्रजान किया जा रहे है ये सारे details है और इसके बारे में अगर आपको जादा जानकर नीच चाहिए तो आप संपर करें अपने nearest जो जिलासनिक बोर्ड है या पिर district collect rate office है वहाँ पर welfare section होता है वहाँ जाकि आप संपर कर सकते हैं वीडियो का उन्त में आप से request है अगर आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया तो जुरू सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें ताकि अगले वीडियो का notification आप तक पहुँचवाएं और एक जुरूरी सुचना है कि हर संडे साम सारे आठ बजे लाइफ शेशन हमारा चैनल कर रहता है आप डिसकास कर सकते हैं आपका जो भी प्राब्लेम है आप लाइफ डिसकास कर सकते हैं आज के लिए इतना ही जैहिंद जैवारोत